असलाम अलेकुम च्रॉइंट्स इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ केश बुक अंड रिसीट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट के दर्मियान कैशबुक क्या होती है जहां केश का तमाम रिकाॉड रका जाता है कितना कैश मिस्नस में आ और कितना cash business से जा रहा है, Receipts and Payments Accounts भी इसी मकसद के लिए इस्तमाल होता है, लेकिन cash book जो है, यह एक formal book है, जो के तमाम organizations बनाती है, यहां हम इसके सामने लिख देते हैं, यह एक formal book है, जो के तमाम organizations, date के साथ, तमाम जो accounting के rules है, requirement है, उसके according यह बनाई जाती है, इसे book of original entry भी कहते हैं, इसके इलावा जो Receipts and Payment Account है, यह informal book है, जिसमें date का ख्याल नहीं रखा जाता, और इसके इलावा जो भी transaction है, उसकी detailed information नहीं दी जाती, कि transaction किसे सरे related है, और इसलिए इसे हम लोग कहते हैं, कि यह account जो होता है, Receipt and Payments Account, यह informal account होता है, तो अब हम पहरे cash book पर देखते हैं, cash book जो है, किस system के according बनाया जाता है, cash book हम बनाते हैं, double entry system के मुताबिक, यानि cash book double entry system का part होती है, इसे book of original entry कहते हैं, इसको देखकर फिर ledger accounts, जिसे हम T accounts भी कहते हैं, जिस पे double entry में हम क्या करते हैं, हर transaction के दो aspects, debit aspects और credit aspects जो है, वो record किये जाते हैं, और वो जो recording है, वो cash book को देखकर की जाती है, और इसके अलावा, जो हमारी receipt and payment account है, जैसा के हमने कहा, यह informal account होता है, इसलिए यह double entry system में नहीं आता, हमने इसे लिख दिया, यह outside the double entry system है, इसके बाद हैं, हमारे पास cash book में, हम जो भी transaction record करते हैं, हर transaction को separately record किया जाता है, हर transaction की date लिखी जाती है, उस transaction हम कहते हैं, किसी भी business की तमाम record को, यानि एक transaction की वज़ा से, एक lien देन का मौमले की वज़ा से, sale purchase की वज़ा से, क्या business में cash आया है, या क्या business से cash गया है, वो हर transaction का हम cash book में maintain करते हैं, और इसके इलावा, जो हम लोग receipts and payment account बनाते हैं, इस account के अंदर हम, तमाम transaction को separately record नहीं करते, हम लोग इसकी जगा ये करते हैं, कि साल के आखर में, जिसे हम कहते हैं, end of accounting year, यानि अगर accounting year एक start हो रहा है, January से, तो ये 12 महीने का period होता है, January से start हो रहा है, तो ये खतम कहा होगा, ये खतम होगा December पर, यानि एक January से start होकर, December पर ये खतम होगा, हम लोग एक साथ भी transactions को record कर सकते हैं, लेकिन cash book में हम date के साथ, हर transaction को separately record करेंगे, इसके बाद हम देखते हैं, cash book में हम लोग जो भी transaction, यानि अगर हम लोग उने, कोई चीज खरी दी हैं, तो हम mention करेंगे, हमने ये चीज इतने की खरी दी हैं, और इसमें इतना cash हमने दिया है, और इतना cash देने वाला रहता है, जो cash हमने pay किया है, वो cash book में लिखा जाता है, लेकिन जो इसकी description है, या जिसे हम लोग narration कहते हैं, वो cash book में लिखना जरूरी है, इसके बाद अगर हम receipt and payment account पर आएं, जैसा कि हमने पहले देखा, कि ये informal account होता है, इसके यहाँ पर हम लोग narration नहीं लिखते हैं, इसके बाद जो हमारा, हमारी cash book होती है, उसमें हमने cash book के बाद इसको देखकर, जैसा कि हमने पहले का ledger बनाए जाते हैं, तो ledger का जो reference number है, वो भी cash book में mention किया जाता है, let's suppose, first करें, हमने cash book के अंदर, जो transaction लिखी है, उसके सामने हम लोग लिख देंगे, कि इसका reference number 3 है, इसका मतलब यह है कि reference number 3 होने का, जो third number पर या third page पर हमने ledger बनाया है, वो उस specific items related है, जैसे अगर purchases related, हमने cash book में entry की हुई है, तो हम लोग purchases के सामने 3 reference लिख देंगे, और वो reference लिख देंगे के लेजर जहां बने हुए हैं, लेजर के third page पर हमने purchases की information को maintain किया हुआ है, इसके बराक्स अगर हम receipts and payments account पर आएं, तो इसमें हमने इसको देख कर ledger नहीं बनाने होते हैं, इसलिए इसमें ledger का reference भी नहीं दिया जाता, इसके बाद अगर हम cash book में देखना चाहते हैं, कि daily basis पर हमारे पास cash कितना आया है, तो daily basis पर जो cash है, क्योंकि यहां हम लोग narration mention करते हैं, हर transaction को separately record करते हैं, इसलिए जो daily cash balance है, वो हम लोग assertion कर सकते हैं, यानि उसे हम लोग check कर सकते हैं, और अगर हम लोग यही चीज़ देखें, receipts and payments account में, तो receipts and payments account में, हमने यहां देखा, कि इसमें हम लोग साल के आखर में, तमाम transactions को लिख सकते हैं, यह ज़रूरी नहीं है, कि डेट के साथ हर transaction को record किया जाए, या कितने पैसे आएं हैं, कितना cash आया है, उससे हर transaction को separately record किया जाए, यह ज़रूरी नहीं है, इसलिए daily cash balance जो है, वो हम लोग maintain इसमें नहीं करते हैं, इसके बाद cash book कौन सी organizations prepare करती हैं, तो यहां पर यह mention है, कि तमाम organizations cash book prepare करती हैं, अब तमाम organizations में कौन सी organizations आती हैं, वो organizations profit कमाने के लिए काम कर रही हों, इस तरह different business काम कर रही हैं, जैसे software companies या इस तरह की बहुत से companies, इसके इलावा ऐसी organization जो profit कमाना जिनका मकसद नहीं हैं, जिसे हम लोग कहते हैं कि non-profit organizations प्रॉफिट से हैं या ऐसी organization जिनका तालुप प्रॉफिट से हैं या ऐसी organization जिनका जो non-profit हैं, दोनों organizations जो हैं cash book को maintain करती हैं, इसके अगर हम लोग देखें कि receipts and payments account कौन prepare करता है, तो receipts and payment account सिर्फ वो organizations prepare करती हैं जिनका जो non-profit होती हैं या जिनका purpose profit कमाना नहीं होता, जो non-profit organizations या welfare होती हैं वो receipts and payments account बनाती हैं, इसके बाद cash book को हम current account कहते हैं, current accounts ऐसे account होते हैं, जिनमें हम लोग regular basis पर हम लोग तमाम balance को maintain करते हैं और ऐसे transactions के जो भी transaction होती है, उसका हमें यहां पर record रखना होता है cash का, इसलिए हम अपना current account कहते हैं, इसके इलावा अगर हम देखें receipts and payment account पर गो तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम साल के end पर हमें तमाम transaction को हम लिख सकते हैं, हमें separately each transaction का हर date के लिखा से record नहीं रखना होता है, इसकी need हमें साल के आखर में usually पढ़ती है, उसमें हम लोग बनाते हैं और लिखते है information, इसलिए इसको हम periodical account कहते हैं, इसके बाद हैं हमारे पास जो cash book होती है, यह compulsory है, यानि हर organization उसका तालोग profit कमाने से हो, या profit कमाने के इलावा, वो non-profit organization हो, welfare के लिए काम कर रही हो, जो भी organizations हो, यह तमाम prepare करती हैं, इसलिए यह जरूरी है, और इसके इलावा, अगर हम देखें, receipts and payments account को, तो यह बनाना standard की requirement नहीं है, और यह account non-compulsory होता है, जो के सिर्फ non-profit organizations बनाती हैं, इस वीडियो में हमने देखा, receipts and payment account, तमाम non-profit organizations बनाती हैं, और यह cash book से मिलता जोलता है, क्योंकि इसमें भी cash का record रखा जाता है, receipts and payments account में और cash book में भी cash का record रखा जाता है, तो इन में क्या differences है, cash book में and receipts and payments account में यह आज हमने जाना,